नमस्कार, बुल्ड स्काई में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे अगनी सार प्राणायाम। इस प्राणायाम को करने के लिए सबसे पहले सुखासन, सिधासन, पदमासन या फिर वच्रासन में बैठ जाएं। इस क्रिया में कपाल भाती जैसा प्राणायाम नहीं करना है, बाल बार सांस बाहर नहीं करनी है, सांस को पूरी तरह बाहर निकालने के बाद बाहर ही रोग के पेट को आगे पीछे करना है। तीन से पांच मिनट इस आसन का अभ्यास करने के बाद वापस अपनी पूर्फ अवस्था में आ जाएं। तो इस प्रकार किया जाता है अगनी साल प्राणायाम। बात करेंगर इस प्राणायाम से होने वाले फायदों की तो इस प्राणायाम को करने से कब्स, असिडिटी, गैस्टिक जैसी पेट की सभी समस्याएं मिट जाती हैं, हानिया पूरी तरह मिट जाता है, धातू और पेशाप से संबंदित समस्याएं मिट जाती हैं, मन के एक चाहेटों को जानकर आप इससे प्राढयाम का अभ्यास जरूर करना चाहेंगे और उठाना चाहेंगे इसके ठेर सारे फाइदे तो फिर कीजे अभ्यास उठाईए फाइदे